हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आज की बहुत ही शानदार ग्रामर क्लास में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं Pronoun, और Pronoun एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है, इसलिए पार्ट वन हम कंप्लीट कर चुके हैं और आज हम Pronoun का पार्ट टू पढ़ने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, Pronoun के पार्ट टू में हम उसके बहुत ही बढ़िया बढ़िया Types पढ़ेंगे, जैसे आपका होता है डिस्ट्रीब्यूटिव Pronoun और, और भी जो भी आगे आने वाले होंगे वो पढ़ेंगे। तो आज की क्लास शुरू करूं उसके पहले सभी लोग फटाफट आज की क्लास ज्वाइन कर लीजिए। और ये जो Grammar Course है, इस कोर्स में आपको सारा डिटेल मिलने वाला है, चाहे आप SSC, banking, railway, SSB, apart from this आप इसके अलावा किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे फॉरेस्ट की हो, चाहे मध्य प्रदेश, बिहार, यूपी, गुजरात की कोई भी एग्जाम हो, राजस्थान की, सभी you know states की जो गवर्नमेंट एग्जाम्स होती है उसमें English बहुत ही कॉमन सब्जेक्ट होता है। और English किसी भी ऑफिसर को क्यों आना चाहिए भाई, क्यों किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में English पूछा जाता है, तो उसका एक बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है कि देखिए, जैसे आप ऑफिसर बन जाते हैं, आप उस पद के लिए चयनित हो जाते हैं, तो वहां पर आपको लेटर में बहुत सारा काम करना पड़ता है। लेटर में लिखना पड़ता है कि भाई किसी अपने अधिकारी को अगर आपको जानकारी भेजनी है तो आपको लेटर लिख के भेजनी पड़ेगी, वो प्रूफ होता है, क्योंकि आज भी गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत सारा काम रिटर्न होता है, इसलिए आपको प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए English का, ताकि आप कोई मेल करे, कोई लेटर भेजे तो उसमें कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक्स ना करे। इसीलिए जो बेसिक टॉपिक्स होते हैं ग्रामर के वो आपको पूछे जाते हैं। ये जो मैं कोर्स आपको English grammar का करवा रहा हूँ, ये सभी एग्जाम्स के लिए एप्लीकेबल है, छोटी से छोटी एग्जाम और बड़ी से बड़ी एग्जाम्स के लिए एप्लीकेबल है। क्यों? क्योंकि इसमें बेसिक टू एडवांस मैं आपको ग्रामर पढ़ाऊंगा। इस कोर्स में आपको टॉपिक वाइज टेस्ट मिलेंगे, सारे टॉपिक्स में कवर करवाऊंगा। इसके अलावा प्रैक्टिस सेट और प्रैक्टिस नोट्स आपको मिलेंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हम लोग करेंगे। उसके अलावा आपके साथ हमेशा खड़े रहेंगे जब तक कि आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता है और आप अगली स्टेप पर नहीं पहुंच जाते हैं। तो ऑल इन वन यह हमारा Grammar Course है, आपकी सेवा में हाजिर है। चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक इस कोर्स को ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट कर लीजिए, जाइए mass study app download करिए और ऐप डाउनलोड करने के बाद वहां पर आप all in one grammar course आपको मिल जाएगा, उसे ज्वाइन कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। देखिए Pronoun, हमने वैसे तो कल Pronoun के टॉपिक को समझ लिया है, लेकिन कई हमारे मित्र लोग होंगे जो थोड़ा सा भूल गए होंगे, व्यस्त बहुत रहते हैं। तो Pronoun क्या होता है मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ दे रहा हूं, क्योंकि मैं ये टॉपिक का इंट्रोडक्शन कर चुका हूं। अगर आपको ब्रीफ नहीं समझना है तो आप स्किप करके आगे बढ़ जाइए, और थोड़ा सा और रिवाइज करना है तो मैं कर देता हूं। हम सभी को पता है कि Pronoun दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। कितने शब्दों से मिलकर बना हुआ है? दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। कौन कौन से दो शब्द हैं दोस्तों? एक है प्रो, एक है नाउन। सिंपल सी बात है कि नाउन इसमें मतलब ऐसा वर्ड जो नाउन की जगह पर आ जाए वो Pronoun कहलाता है। अल्टीमेटली क्या होता है, Pronoun करता क्या है दोस्तों, कि मान लीजिए Pronoun है तो ये जो Pronoun है ना, ये नाउन को रिप्लेस कर देता है। मतलब ऐसा वर्ड जो नाउन की जगह पर आए, नाउन को रिप्लेस करने का काम कौन करता है? Pronoun करता है। बात समझ में आ गई? जैसे मैंने बोला कि Radha is beautiful, Radha is ब्यूटीफुल। तो कल हमने क्लास में समझा था कि ऐसा कोई भी वर्ड जो राधा की जगह पर आ जाएगा, जैसे मैंने बोला she is beautiful, तो दोनों वाक्य में कोई डिफरेंस नहीं है दोस्तों, दोनों वाक्य सेम टू सेम है, बस इतना डिफरेंस है कि यहाँ पर मैंने राधा वर्ड इस्तेमाल किया और यहाँ पर मैंने शी इस्तेमाल किया। तो जब कोई वर्ड किसी नाम की जगह पर आता है, क्योंकि नाम क्या होता है, दुनिया का कोई सा भी नाम क्या होगा, दुनिया का कोई सा भी नाम जो होगा, दुनिया का, दुनिया का कोई सा भी नाम, कोई सा भी नाम क्या होता है, वो होता है नाउन होता है। कोई सा भी नाम होगा वो नाउन होगा। और जो नाउन की जगह पर आ जाए, जो, जो नाउन की जगह पर आ जाए, नाउन की जगह पर आए, नाउन की जगह पर आए, वो क्या कहलाता है दोस्तों? तो आप बोलोगे सर बहुत ही आसान है, वो कहलाता है आपका Pronoun. क्या कहलाता है? Pronoun. तो अल्टीमेटली मैं नाउन को इसलिए बार-बार आपको समझा रहा हूं कि इस बात को आपको समझना होगा कि ये पूरा का पूरा टॉपिक ही नाउन से जुड़ा हुआ है। बस नाउन जहां आता है, जब हमें नाउन को अवॉइड करना हो, नाउन के रिपीटेशन को रोकना हो, नाउन की जगह पर कोई दूसरा वर्ड इस्तेमाल करना हो, तो वो एक ही वर्ड हो सकता है, वो होता है pronoun. Pronoun is a word which comes in place of noun. Pronoun एक ऐसा शब्द होता है जो नाउन की जगह पर आता है। बात समझ में आई या नहीं आई? आया ना बोलो भाई, बात समझ में आ गई, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो इसीलिए ये जो Pronoun है आज हम पढ़ने वाले हैं। अब कल की क्लास में जो हमने इसकी प्रीवियस क्लास ली थी, इसकी प्रीवियस क्लास में दोस्तों हमने क्या-क्या पढ़ लिया था, तो हमने पढ़ा था नाउन क्या होता है। नाउन का पहला टाइप होता है पर्सनल Pronoun. हमने पर्सनल Pronoun को डिटेल में पढ़ा कि पर्सनल Pronoun में कौन सा फर्स्ट पर्सन होता है, कौन सा सेकंड पर्सन होता है, कौन सा थर्ड पर्सन होता है। पर्सनल Pronoun में हम सात शब्दों को रखते हैं, I, we, they, you, he, she, it, है ना, यही सात शब्द थे ना। इसके अलावा हमने ये भी समझा कि किस तरीके से, आ, उन सात Pronouns का नॉमिनेटिव केस होता है, ऑब्जेक्टिव केस होता है, पजेसिव केस होता है, है ना, पजेसिव एडजेक्टिव होता है। तो पूरा डिटेल में हमने कल की क्लास में समझा था। तो इसलिए मैं फिर बोल रहा हूं कि अगर आपने प्रीवियस क्लास नहीं देखी हो तो आपको ये क्लास समझ में आने के चांसेस कम है। तो आप जाइए और पहले इसके पहले वाली Pronoun की पार्ट वन क्लास देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा। आज Pronoun की पार्ट टू की बात करेंगे। तो मैं रिवाइज करवा रहा हूं। पर्सनल क्लास, पर्सनल, अ, पर्सनल Pronoun हमने पढ़ा, उसके बाद हमने पढ़ा था रिफ्लेक्सिव Pronoun, उसके बाद हमने पढ़ा था कौन सा डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun. डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun में हमने पढ़ा था कि भाई this, that और दीज और दोज का इस्तेमाल कैसे करते हैं। सेकंड नंबर पे हमने पढ़ा था रिफ्लेक्सिव, तो उसमें हमने हिमसेल्फ, हर सेल्फ कैसे लगाते हैं वो पढ़ा था। और फोर्थ नंबर पे हमने पढ़ा था रिलेटिव Pronoun, जिसमें हमने who, which, why, uh, who, which, whom, whose, इन शब्दों का इस्तेमाल करना सीखा था। I have revised you complete, now it's time to move ahead. अब हम आगे बढ़ जाते हैं और समझते हैं कि हम किस तरीके से पांचवा जो टाइप है, चार हो गए थे, आज पांचवा टाइप है Distributive pronoun. डिस्ट्री डिस्ट्रीब्यूटिव Pronoun क्या होता है दोस्तों? देखो नाम से ही समझ में आ रहा है कि किसी भी चीज का क्या करना, डिस्ट्रीब्यूशन करना, मतलब इसका मतलब ही होता है कि डिस्ट्रीब्यूट करना मतलब बांटना होता है। क्या होता है? किसी भी चीज को जब हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो इसका मीनिंग होता है बांटना। क्या करना? बांटना। अब बांटने से मतलब क्या होता है? जब किसी चीज को हम बांट देंगे कुछ लोगों के बीच, कुछ वस्तुओं के बीच, तो वो डिस्ट्रीब्यूट करना कहलाएगा। जब हम ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं जिनका काम होता है बांटना, मतलब शब्दों को बोलने से लगता है कि हम डिवाइड कर रहे हैं चीजों को, तो वो जितने भी ऐसे वर्ड होंगे जो नाउन की जगह पर आएँगे वो डिस्ट्रीब्यूटिव Pronoun कहलाएँगे। जिस Pronoun का प्रयोग दो या दो से अधिक वस्तुओं में से किसी एक वस्तु का भी नहीं बोध कराने के लिए किया जाता है, उसे Pronoun, उस Pronoun को डिस्ट्रीब्यूटिव Pronoun कहते हैं। मतलब देखिए यहाँ पर न-, ये नहीं को अभी मिस कर दीजिए, ये नहीं को मिस कर दीजिए। जैसे क्या होता है कि हम कई बार क्या करते हैं, ये बात को समझिए कंफ्यूज कर देगा आप। जब हमें ऐसा बताना हो कि या तो जैसे बोलते ना, अरे उन दोनों में से पता है कोई भी एक भी होशियार आदमी नहीं है, उन दोनों में से कोई एक भी होशियार नहीं है, तो नीदर ऑफ का प्रयोग करते हैं। Neither of them is intelligent. बात को समझना, neither of them is intelligent मतलब क्या हुआ, इन दोनों में से कोई भी एक भी होशियार नहीं है, तो दोनों में से किसी एक का भी बोध नहीं हो रहा है। समझ में आया? उन दोनों में से कोई एक भी जो है, उन दोनों में से कोई एक चोर हो सकता है। ईदर ऑफ देम, जिसे आप आइदर पढ़ते हो, either of them is thief, तो नीदर ऑफ ईदर ऑफ, तो अल्टीमेटली जब किसी ग्रुप या किसी दो व्यक्तियों के बीच में से किसी एक को चुनना हो, मतलब मान लीजिए कि ये दो व्यक्ति है, एक ये खड़ा है आपके सामने, एक ये खड़ा है आपके सामने, ए, ए है ये बी है, इन दोनों में से कोई एक, या तो दोनों या फिर दोनों में से कोई एक। बात समझ पा रहे हो? दोनों के दोनों बदमाश हैं, बोथ ऑफ, या फिर दोनों के दोनों अच्छे, या दोनों में से कोई एक। इन ऐसी बातों को बताने के लिए हम डिस्ट्रीब्यूटिव Pronoun का प्रयोग करते हैं। आपको धीरे-धीरे आगे मैं समझाऊँगा तो आपको समझ में आराम से आ जाएगा। एक सेकेंड, ठीक है, पहले हम इसको इरेज कर देते हैं, पहले हम इसको इरेज कर देते हैं। यहां तक समझ में आ गया। अब ऐसे कौन-कौन से वर्ड होते हैं दोस्तों, ऐसे कौन-कौन से वर्ड होते हैं जो आपको ये बताएँगे कि कौन सा डिस्ट्रीब्यूटिव Pronoun है। देखिए, एक होता है आपका ईच, एक होता है ईदर, एक होता है एनीवन, एक होता है ईदर। यहाँ नीदर आना था, ये गलत लिखा है, यहाँ पे क्या आना था, नीदर। मैं करेक्ट कर देता हूँ, ये एक्चुअल में ये नीदर लिखा हुआ है, नाइदर जिसे आप पढ़ते हैं ना, वो नीदर भी पढ़ा जाता है, नाइदर को नीदर भी पढ़ा जाता है। अब देखिए ईच का मतलब क्या होता है। ईच का मतलब बेसिकली देखो इनका कोई हिंदी मीनिंग फिक्स नहीं है दोस्तों, लेकिन मैं फिर भी आपको समझाने की कोशिश करता हूं ताकि आपको आइडिया लग जाए, आप रिलेट कर पाओ। इसका मतलब होता है प्रत्येक, ईदर मतलब होता है दोनों में से कोई एक, दोनों में से कोई एक। एनीवन का मतलब होता है कोई। नीदर, ये नीदर है, इस नीदर का मतलब होता है दोनों नहीं, दोनों में से कोई नहीं। और नन का मतलब होता है कोई नहीं। शब्दों में बहुत बारीक सा डिफरेंस है। ईच मतलब होता है प्रत्येक। जैसे हम कई बार बोलते हैं कि each of the boy has absent, each of the boy has not done homework. तुम में से किसी बच्चे ने, प्रत्येक बच्चे ने पार्टिसिपेट नहीं किया, प्रत्येक बच्चे ने होमवर्क नहीं किया। तुम कितने हो यार, तुम में से किसी ने भी, तुम में से किसी ने भी पार्टिसिपेट नहीं किया, भाग नहीं लिया, तो यहां पर ईच आ जाएगा क्योंकि प्रत्येक बच्चे की बात कर रहे हैं। कोई काम किया हो नहीं किया, लेकिन प्रत्येक बच्चे की बात कर रहे हैं। हिंदी से रिलेट करो। इधर मतलब, इधर को आप इधर भी पढ़ सकते हो, मैं तो इधर ही पढ़ता हूं। इधर का मतलब होता है कि दोनों, जैसे बोलते हैं ना either of them were absent, दोनों में से either of them were not absent, दोनों में से कोई भी एब्सेंट नहीं था। एनीवन मतलब होता है कोई, anyone is interested to take food, या कोई खाना खाने के लिए इंटरेस्टेड है। एनीवन मतलब होता है कोई, जैसे बोलते ना आ, कोई पिकनिक चलेगा क्या, anyone wants to go to picnic, anyone. तो आपको इसमें क्वेश्चन कैसा आएगा एग्जाम में, आपको यह समझना है कि जो ये यहां पर ये जो वर्ड लिखे हैं, ये वर्ड सिंगुलर है कि प्लूरल है। अगर ये वर्ड, अगर कोई भी Pronoun सिंगुलर है, देखो बात को समझना, अगर कोई भी Pronoun, अगर वो क्या है, अगर वो सिंगुलर है तो उसके साथ सिंगुलर ही हेल्पिंग वर्ब आएगी। क्या आएगी? सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आएगी। अगर आपने यहां पर एनीवन लगा दिया तो एनीवन के साथ बताओ क्या आएगा, वांट आएगा कि वांट्स आएगा? तो आपको क्लियर होना चाहिए कि सर एनीवन के साथ वांट्स आएगा, क्योंकि एनीवन जो शब्द है वो क्या है, एक सिंगुलर शब्द है। हम ऐसे बोलते हैं कि एनीवन is interested या एनीवन आर इंटरेस्टेड. कोई चलना चाहेगा तो क्या बोलेंगे, एनीवन is interested. तो एनीवन के साथ अगर कोई हेल्पिंग वर्ब लगेगी तो वो एक सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब होगी, उसके साथ क्या लगेगा दोस्तों, इज लगेगा। क्या लगेगा, इज लगेगा। इस बात को आपको समझना पड़ेगा। तो इसीलिए मैं आगे आपको एग्जाम्पल के माध्यम से समझाऊंगा कि आपको किसके साथ इज लगाना है, किसके साथ आर लगाना है, ये सारा समझेंगे। पहले हमने इनका हिंदी मतलब समझ लिया, आगे बढ़ जाते हैं। अब यहां आ जाते हैं, यहां पर देखिए एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं।
देखो, दो या दो से अधिक वस्तुओं या व्यक्तियों में से प्रत्येक का बोध कराने के लिए हम ईच का प्रयोग करते हैं। मतलब दो या दो से अधिक वस्तुओं का बोध कराना, कोई दो या दो से अधिक वस्तुएं हैं उनके बारे में हमें इंफॉर्मेशन देनी है तो वहां पर ईच का प्रयोग करते हैं। एग्जाम्पल के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए साथियों, देखो पहला एग्जाम्पल है each of the two boys has done it. Each of the two boys, दोनों बच्चों ने, मतलब दोनों बच्चों ने has done, done this work, दोनों बच्चों ने ये कार्य किया है। Each of the two boys has done it, मतलब तुम दोनों में से प्रत्येक ने, इसको ऐसा समझो, तुम दोनों में से प्रत्येक ने ये काम कर लिया। वाह यार, मतलब कहने का मतलब दोनों ने कर लिया। लेकिन चूंकि यहां पर देखिए कि each of the two boys has done it, यहां पर जो ईच के साथ जो हेल्पिंग वर्ब लग रही है वो क्या लग रही है, सिंगुलर। एग्जाम में यहां पर आपको ब्लैंक दे देगा, वो सिंपल यहां पर आपको ब्लैंक दे देगा और यहां पर आपको बोलेगा कि साथियों बताओ, ऐसा यहां पर इसको ब्लैंक कर देगा। क्या करेगा, आपको ऐसा ब्लैंक कर दिया है ना, और फिर वो आपको बोलेगा कि बताओ भाई, यहां पर ऑप्शन ए में लिख देगा कि यहां पर हैज आएगा, ऑप्शन बी में लिख दिया यहां पर हैव आएगा, ऑप्शन सी में लिख दिया यहां पर डू आएगा, और ऑप्शन डी में यहां पर लिख दिया कि यहां पर आपके लिए डज आएगा। तो आपको दिमाग चलाना है एग्जाम में कि भाई पहली बात तो ईच की बात हो रही है, each of the two boys has done it, इसका मीनिंग ये भी हो सकता है कि दोनों में से किसी एक बच्चे ने काम किया है। अब एक बच्चे की बात हो रही है तो हमें इसके साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लगानी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि देखो कंफ्यूजन थोड़ा सा इसलिए होता है क्योंकि इसके मीनिंग दो तरीके से निकलते हैं। हम ये भी बोल सकते हैं कि दोनों ने काम किया और हम ये भी बोल सकते हैं कि दोनों में से किसी एक ने काम किया, लेकिन प्रत्येक शब्द आ रहा है, प्रत्येक का मतलब ही होता है प्रति एक, प्रत्येक का मतलब होता है प्रति एक, प्रति एक मतलब एक व्यक्ति। तो यहां बात को समझो, each of the two boys has done it. अब यहां पर भले ही आपको ये बॉयज दिख रहा है तो बॉयज देख के आपका मन करेगा कि हैव लगा दूं, लेकिन नहीं, इस स्टार्टिंग के शब्द को देखो, यहां पर ईच लगा है तो ईच का मतलब प्रत्येक बच्चे की बात हो रही, आगे संज्ञा, आगे नाउन सिंगुलर हो कि Pronoun हो, अगर आगे ईच लग गया तो फिर आपको आगे जाके उसके साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लगानी है। तो ये हैज ही इसका आंसर होगा, हैव तो हो नहीं सकता है और डू तो वैसे भी नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि यहां पर वर्ब का थर्ड फॉर्म दिया है, डन क्या है, वर्ब का थर्ड फॉर्म है, तो अगर वर्ब का थर्ड फॉर्म है तो ये, ये परफेक्ट टेंस उसने दिया है। अब परफेक्ट टेंस कोई सा भी हो, चाहे प्रेजेंट हो, चाहे पास्ट हो, चाहे फ्यूचर हो, परफेक्ट है तो फिर यहां पर परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब ही आएगी। अब ये do does तो इंडेफिनेट की हेल्पिंग वर्ब है, तो ये तीनों ऑप्शंस कट जाते हैं और हमारा आंसर आता है, क्या आता है आपका आंसर आता है यहां पर हैज। तो यहां पर आप क्या पुट कर देंगे दोस्तों, तो यहां पर आप हैज पुट कर देंगे, यहां पर हैज लगा दिया है। बात समझ में आई कि नहीं आई? आ गई बात समझ में? और धीरे से आ जाएगी, थोड़ा सा आगे बढ़ जाते हैं। देखिए हम सेकंड वाला एग्जाम्पल देखते हैं। ईच Each of the five boys has done this job. अब यहां पर भी सेम, मतलब पांच बच्चों में से प्रत्येक बच्चे ने ये काम किया है। प्रत्येक पांच बच्चों में से प्रत्येक, मतलब सबने किया अल्टीमेटली, पर वो एक एक को इंपॉर्टेंस दे रहा है। तो यहां पर each of the five boys has done it, तो यहाँ पे ईच लग गया, तो भले यहाँ पर आपको नाउन बहुवचन दिख रही, लेकिन इसको मारो गोली, ये ईच के हिसाब से आप यहाँ आओगे और यहाँ पर आपने हैज लगाना है, each of the five boys. अच्छा, आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर, सर ये बताइए कि यहाँ पर ये बॉयज क्यों लिखा? इसलिए लिखा कि जब भी किसी Pronoun के साथ, जब भी किसी Pronoun के साथ आपका ये ऑफ लग जाता है, ऑफ, तो उसके ऑफ के बाद जो नाउन आती है वो हमेशा प्लूरल फॉर्म में आती है। ऑफ के बाद नाउन हमेशा क्या आती है? प्लूरल फॉर्म में आती है। एग्जाम्पल के माध्यम से समझाऊंगा आपको। हम पढ़ रहे हैं distributive Pronoun, distributive Pronoun. यहां पर एग्जाम्पल देखिए, ईच का प्रयोग हम कैसे करेंगे। यूज ऑफ ईच, मीनिंग क्या होता है इसका? प्रत्येक। अगर मैं यहां पर वो ऑफ नहीं लगाऊंगा तो ईच के साथ मुझे लिखना पड़ेगा यहां पर each boy is ready, each boy is ready to come. प्रत्येक बच्चा आने के लिए, प्रत्येक बच्चा आने के लिए तैयार है। ये आपका करेक्ट है। देखो यहां पर मैंने बॉय नहीं लिखा क्योंकि अगर ऑफ लगा, इसी सेंटेंस को अगर मैं ऑफ लगा के बनाऊंगा तो यहां पर अगर मैंने ऑफ लगाया तो ईच ऑफ द बॉयज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बॉयज। फिर यहां पर आपको लगाना पड़ेगा इज, क्योंकि आप तो ईच के हिसाब से इज लगा रहे हो, इज रेडी टू कम। ये सेंटेंस भी आपका करेक्ट माना जाएगा ग्रामर में। वाई? क्योंकि ईच के साथ हमेशा ही सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आती है। तो ये ईच लिखा, यहां पर ये सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब, यहां पर ये ईच के जस्ट बाद बॉय आया तो हमने बॉय को बॉय ही लिखा, बॉयज यहां लिखना गलत हो जाएगा। अगर मैं यहां पे ऐसा लिखूं कि ईच बॉयज, यहां पे ऐसा लिख दूं बिना ऑफ लगाए कि ईच बॉयज, तो ये गलत हो जाएगा। और अगर मैं ऐसा लिख दूं कि ईच ऑफ द बॉय, तो ये भी गलत है। क्यों? क्योंकि ऑफ लगाया ना तुमने, अगर ऑफ लगाया है तो फिर आपको यहां पर बॉयज करना पड़ेगा। तो ग्रामर की चीजों में छोटी-छोटी बातों का ध्यान हमें रखना पड़ता है। बात समझ में आई कि नहीं आई?
चलिए आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा ईच का एग्जाम्पल था। अब यहां पर आ जाते हैं, हमने ईच पढ़ा। अभी देखो हमने क्या क्या समझना है यहां पर, हमने ईच समझ लिया। अब मैं आपको ईदर और नीदर समझा देता हूं। यहां आ जाते हैं, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा मैंने हटा देना है, आप चिंता ना करें, ये सारे के सारे नोट्स आपको mass study ऐप पर मिल जाएंगे। अगर आपने अभी तक mass study ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो गलती कर रहे हो, पास होने के लिए ऐप जरूरी है, है ना। तो घर बैठे अगर आपको क्लासेस मिल रही है तो चिंता ना करो, डिस्क्रिप्शन में ऐप है, डाउनलोड कर लो। नहीं किया तो कर लिया हो तो अच्छी बात है, है ना। जितनी भी टेस्ट सीरीज वहां पर अवेलेबल है सभी ज्वाइन करो, क्योंकि भाई अगर रेस जीतना है ना तो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, दौड़ना पड़ेगा, है ना। सिर्फ टेक्निक आने से रेस नहीं जीती जाती। कि मुझे पता है कि भाला कैसे फेंका जाता है, है ना, उससे आप गोल्ड मेडल नहीं लाओगे। आपको भाला फेंकने की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, और अगर आप वो कर लोगे तो बहुत बढ़िया। इसलिए टेस्ट सीरीज, टेस्ट सीरीज जितनी भी mass study ऐप पर अवेलेबल है, चाहे वो स्पोकन की हो चाहे वो ग्रामर की हो, आपको जरूर ज्वाइन करनी चाहिए, उससे आपको लॉन्ग टर्म फायदा मिलेगा। और एक ही बार की मेहनत है, कर लीजिए। चलिए यहाँ आ जाते हैं। अब देखिए, अब हम देख रहे हैं एग्जाम्पल ईदर का। किसका देख रहे हैं साथियों? कि ईदर का प्रयोग हम कैसे करेंगे। ईदर का, इसको आइदर भी पढ़ते हैं, ईदर भी पढ़ते हैं, इच्छा आपकी है। दो व्यक्तियों या वस्तुओं में से किसी एक का बोध कराने के लिए ईदर का प्रयोग किया जाता है। सीधी सी बात है, दोनों में से कोई एक को चुनना हो तो आपको जो है ईदर का प्रयोग करना। जैसे घर में क्या होता है, दो बच्चे होते हैं तो हम क्या बोलते हैं कि भाई दोनों में से किसी एक को मैं ले जा सकता हूं, गाड़ी में एक की जगह है, कि either of you one can go, दोनों में से कोई एक जा सकता है, ठीक है। तो यहां एग्जाम्पल देखिए, either of the either of the two boys has come to me, मतलब दोनों में से कोई एक बॉय, ठीक है, मेरे पास, दोनों में से कोई एक बॉय जो है मेरे पास आ सकता है। Either of the two boys, दोनों में से कोई मेरे पास एक आ सकता है। चूंकि यहां पर देखिए ये ईदर का इस्तेमाल किया है, तो आपको यहां पर भी एक चीज ध्यान रखनी है कि ईदर के साथ भी हमेशा सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल करना है, ठीक है। और यहां पर देखिए दोस्तों, ये जो ईदर है इसके बाद अगर आपको यहां पर ऑफ the लगा दिया गया है तो फिर आपको यहां पर प्लूरल हेल्प, प्लूरल नाउन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। शुद्ध भाषा में अगर हम यहां पर समझें तो आपके दिमाग में दो ऑप्शन आ रहे होंगे। एक तो ईदर का इस्तेमाल हम एज अ Pronoun मतलब एज अ सब्जेक्ट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? सब्जेक्ट कर रहे हैं। ईदर का मतलब होता है दोनों में से कोई एक।
देखो एक आपने पढ़ा होगा कि सर हमने ना बचपन में ये वाला वर्ड भी पढ़ा है, ईदर और वाला, ऐसे से करके आता है। दोस्तों ये वाला वर्ड भी होता है, लेकिन ये ईदर और वाला जो ये जो होता है ना, ये एक कंजंक्शन है, ये दो वाक्यों को जोड़ने का काम करता है। जब मैं आपको कंजंक्शन पढ़ाऊंगा तब आपको ये जरूर पढ़ाऊंगा, वहां पर आपको डिटेल में समझाऊंगा। अभी हम ईदर को एज अ Pronoun पढ़ रहे हैं, इसलिए आपको वहां पर नहीं लेके जा रहा हूं। आपको ये बता रहा हूं कि किस Pronoun के साथ किस प्रकार का हेल्पिंग वर्ब आता है, क्योंकि वहीं पर क्वेश्चन बन जाता है। देखिए जब भी इधर लगाएंगे, जब भी इधर लगाएंगे तो आपको ध्यान रखना है either of, either of the two girls या थ्री गर्ल्स भी हो सकता है, या टू गर्ल्स कर देते हैं। Either of the two girls is या can be, can be selected. अब इसका मतलब बताओ क्या हुआ, हिंदी से थोड़ा जोड़ोगे तो समझ पाओगे। कैन बी सिलेक्टेड कि भाई दोनों में से किसी एक लड़की को सिलेक्ट किया जा सकता है। अब यहां पर देखिए, either of the two boys या two teachers is absent today, absent today. दो जगह क्वेश्चन आपको एग्जाम में बन सकता है। एक तो क्या करेगा वो कि यहां पर खाली स्थान दे दे या फिर यहां पर खाली स्थान दे दे। यहां पर खाली स्थान देगा तो वो आपको यही पूछेगा कि यहां पर बॉय आएगा कि बॉयज आएगा। बात को समझना, देखो टाइम लगता है, मैं चाहूं तो इसको दस मिनट में भी खत्म कर सकता हूं, लेकिन चूंकि क्या है ना, छोटी सी गलती, छोटी सी लापरवाही, छोटी सी जल्दीबाजी हमारे करियर को पूर्णतः खराब कर देती। इसलिए पढ़ रहे हैं तो थोड़ा सा अच्छे से पढ़ लेते हैं, ज्यादा जल्दी है तो स्पीड बढ़ा लो, स्पीड बढ़ा लो भाई, स्पीड बढ़ा के आप देख सकते हो। और अगर आपको पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा हो तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, किसी गरीब का भला। तो यहाँ पर या तो ये पूछ सकता है कि बॉय आएगा कि बॉयज आएगा, ये बता दो। तो आपको दिमाग होना चाहिए कि सर ऑफ द लगा है तो ये बॉयज ही हो सकता है। यहां पर वो ये पूछ सकता है कि इज आएगा कि आर आएगा, तो आपको पता होना चाहिए कि अगर यहाँ इधर लगा है तो मुझे यहाँ पर इज ही लगाना है, क्योंकि ईदर के साथ हमेशा सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आती है। क्लियर है, समझ में आ गया क्या करना है? आगे बढ़ जाते हैं। देखिए अब अगला आता है हमारा नीदर। नीदर मतलब होता है नेगेटिव, ईदर पॉजिटिव होता है, नीदर नेगेटिव होता है। क्या बोला है उसने कि दोनों में से किसी एक का भी बोध नहीं कराना, तुम दोनों को मुझे नहीं ले जाना है। तो यहां पर दो व्यक्तियों या वस्तुओं में से किसी एक का भी बोध कराने के लिए, एक का भी नहीं, यहां नहीं पर फोकस करो, नहीं का बोध कराने के लिए हम नीदर का प्रयोग करते हैं। एग्जाम्पल देखिए, Neither of the two boys has helped me, उन दोनों बच्चों ने, उन दोनों बच्चों में से किसी ने भी मेरी मदद नहीं की। ये सेंटेंस अपने आप में नेगेटिव है। देखिए neither of the two boys has helped me, बस बात यहां पर भी इतनी सी ध्यान रखनी है कि नीदर क्या करता है, नेगेटिव सेंटेंस को रिप्रेजेंट करता है। ये क्या करता है, नेगेटिव सेंटेंस को रिप्रेजेंट करता है, मतलब अपने आप में ये नेगेटिव होता है। दूसरा, जब भी नीदर आएगा तो उसके साथ हमेशा यहां पर सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग किया जाएगा, चाहे वो किसी भी टेंस की हो। आपको यहां पर ध्यान रखना है कि सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आएगी ही आएगी। दूसरा, टेंस के स्ट्रक्चर का ध्यान रखना, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है इसलिए हैज के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा है। उन दोनों में से मेरी किसी ने भी मदद नहीं की, इस तरीके का एग्जाम्पल दिया है। एक और एग्जाम्पल मैं आपको यहां पर समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए यहां देखते हैं, जैसे नीदर ऑफ द गर्ल्स, मैंने यहाँ पे टू गर्ल्स नहीं लिखा, मैंने यहाँ पे सिर्फ गर्ल्स लिख दिया। Neither of the girls, neither of the girls does not, does not appeared in the exam. ठीक है, neither of the two girls does not appear in the exam. यहां देखिए, दोनों में से कोई एक भी लड़की परीक्षा में नहीं आई। अब यहां पर आपको यह ध्यान रखना है कि देखिए कि सर आपने क्या किया, गलती कर दी कि नीदर लगाया तो फिर आपको ये डज not नहीं लगाना है, तो ये ग्रामेटिकली ये वाले पार्ट में एरर आ जाएगा। मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं, देखो आपको यहां समझाता हूं। मैंने क्या बोला कि भाई जो नीदर होता है ना वो अपने आप में नेगेटिव होता है। क्या होता है, ये अपने आप में ही नेगेटिव है, इसको डज not की रिक्वायरमेंट नहीं है। अब एरर वाला क्वेश्चन करते हैं, कभी-कभी एग्जाम में आता है कि कौन से पार्ट में एरर है, तो डिटेक्ट द एरर। एक क्वेश्चन लिख रहा हूं, neither of the, neither of the two girls, two girls does not went to market. अब यहां पे उसने पार्ट वन, पार्ट टू, पार्ट थ्री, ये आपको क्वेश्चन बना के दिया कि बताओ भाई कौन से पार्ट में ग्रामेटिकल एरर है।
कौन से पार्ट में ग्रामेटिकल एरर है ये आपको उसने पूछ लिया। अब आपने पढ़ा होगा कि भाई एक पहली बात तो आपको दिमाग में ये कि नीदर के साथ जो हेल्पिंग वर्ब आएगी वो सिंगुलर आएगी, तो ये नीदर लगा तो नीदर लगा तो कोई दिक्कत नहीं, लगा दिया। ऑफ द लगाया तो इसके बाद यहाँ पर जो है ये प्लूरल वर्ड आएगा। क्यों बहुवचन आएगा? क्योंकि ऑफ द के बाद हमेशा जो नाउन होती है वो प्लूरल फॉर्म में आती है। लेकिन चूँकि नीदर लगा है तो ये डज नॉट लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि नीदर तो खुद ही नेगेटिव है, तो पहली बात तो यहाँ पर डज नॉट आएगा ही नहीं। सीधा सेंटेंस बनना neither of the two girls went to market, ये पार्ट की जरूरत ही नहीं थी, ये सीधा ये कट जाता और ये सीधा आ जाता कि neither of the two girls went to market, दोनों में से कोई भी लड़की मार्केट नहीं गई। यहां भी नहीं लगाया, यहां भी नहीं लगाया, ये गलती करना है तो इसको बोलते हैं एरर। कौन से पार्ट में एरर है। या फिर यहां पर जब वो हेल्पिंग वर्ब लगाएगा, अगला क्वेश्चन देखो कैसा एग्जाम में आ सकता है, समझो बात को, क्वेश्चन में गलत नहीं होना चाहिए। ऐसा पूछ सकता है वो कि neither of the sisters, sisters are interested in you, दोनों में से कोई बहन तुम में इंटरेस्टेड नहीं है। अब यहां पर देखिए दोस्तों कि यहां पर आपने नीदर लगाया, ऑफ द के बाद लगाया सही है, लेकिन यहां गलती कर दी कि यहां सिस्टर के हिसाब से आर सही है, लेकिन चूँकि आपने जो सब्जेक्ट मेन बनाया है वो आपका नीदर है, और अगर आपका मेन सब्जेक्ट नीदर है तो फिर वहां पर क्या आएगा साथियों, फिर वहां पर सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लगानी है। जैसा कि हमने यहाँ देखा है कि नीदर के साथ क्या लगाया गया है, सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लगाई गई है। बात समझ में आई कि नहीं आई? हाँ या ना बोल भाई, बात समझ में आ गया? आ गया। तो इस तरीके से हम नीदर का इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे बढ़ जाते हैं। अब अगली जो, अब कुछ यहाँ पे एक वर्ड बच गए, देखो कहाँ गया, यहां आ जाते हैं। अब हम एनी वन को देख लेते हैं और नन को देख लेते हैं, ठीक है। तो देखो एनी वन क्या होता है, एनी वन का मतलब होता है कोई भी। क्या मतलब होता है? कोई भी। तो इसको, इसका क्वेश्चन बाय चांस ही बनता है, इसलिए सामान्यतः इसको समझा देता हूं कि एनी वन के साथ हमेशा इज आता है। Any one is going out, तो ये सेंटेंस करेक्ट है क्योंकि एनी वन के साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लगा। क्या कोई बाहर जाने में इंटरेस्टेड है? तो एनी वन का मतलब होता है कोई, जब आपको एक नंबर ऑफ अमाउंट में से किसी एक व्यक्ति की बात करनी हो तब वहां पर एनी वन लगाते हैं। अगला हमारा वर्ड था नन। नन का मतलब होता है कोई नहीं। जब हमें बिल्कुल नकारात्मक मात्रा दिखानी हो तब आप नन का लगाएँगे। जैसे आप बोलते हैं, एग्जाम्पल समझते हैं, None of the boys was present. तो यहां पे सिंगुलर वाला लफड़ा है कि कोई बच्चा प्रेजेंट नहीं था। अगर आपने नन लगाया और अगर आपने ऑफ द बॉय लगाया तो आपको सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लगानी है। और सामान्यतः नन अकेले का मतलब होता है कोई नहीं। जैसे चार ऑप्शन आपको एग्जाम में दिए रहते हैं ए बी सी डी, उसमें से अगर तीनों ऑप्शन नहीं आपको पसंद आए तो आप नन पर टिक कर सकते हैं। तो इसका मतलब इतना ही होता है और कुछ नहीं होता है। आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। देखिए अगला जो है हमारा जो, अ, टाइप है वो है इंडेफिनेट Pronoun. कौन सा टाइप है? Indefinite pronoun. क्या मतलब होता है भाई इंडेफिनेट Pronoun का? इंडेफिनेट का मतलब क्या होता है बताइए। आप सभी बोलेंगे सर इंडेफिनेट का मतलब होता है अनिश्चित। क्या होता है? इंडेफिनेट का मतलब होता है अनिश्चित। इंडेफिनेट का मतलब क्या होता है? अनिश्चित। ठीक है। अब जिस Pronoun का प्रयोग किसी अनिश्चित संज्ञा के लिए किया जाता है, जैसे है ना, जिस Pronoun का प्रयोग किसी अनिश्चित नाउन के लिए किया जाता है, जैसे कि one, someone, somebody, nobody, anybody. मजे की बात यह है कि जितनी भी ये इंडेफिनिट Pronoun होती है, इनके, इनको सभी को हम सिंगुलर ही मानते हैं। इनका नंबर एक ही काउंट होता है। जैसे आप बोलते हैं एनीबडी इज इंटरेस्टेड, तो वही है, ये एनीवन वाला ही मामला है। पर चूंकि यहां पर हम इसे, हमें पता नहीं है कि कौन है, एनीबडी मतलब कौन पता नहीं है, समबडी क्यों, somebody has, uh, stolen my purse, somebody has stolen my purse. अब समबडी कौन, किसी ने मेरा पर्स चुरा लिया है। तो यहां पर समबडी का मतलब हुआ कि हमें उसकी जानकारी ही नहीं है कि किसने आपका पर्स चुराया है। तो ऐसे शब्दों का इस्तेमाल जब हम ऐसे सब्जेक्ट के रूप में करते हैं तो वो इंडेफिनिट Pronoun कहलाता है, क्योंकि ये आते तो आगे है ना। एग्जाम्पल देखिए, one should do one's duty, मतलब किसी एक को उसकी खुद की ड्यूटी का ध्यान रखना चाहिए। ये वन कौन है भैया? तो ये इंडेफिनेट है, पता ही नहीं। हम बोल रहे कि प्रत्येक को अपनी ड्यूटी का ध्यान रखना चाहिए, मतलब वन मतलब हर व्यक्ति को अपनी ड्यूटी का ध्यान रखना चाहिए। एग्जाम में ये क्वेश्चन कई बार आया है, एग्जाम में ये क्वेश्चन हजारों बार आ चुका है कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में। यहां पर ब्लैंक आता है वंस की जगह पर। एग्जाम में आपको वो क्या पूछता है कि आपको यहां पर ना वो ब्लैंक दे देगा, यहां पर उसने आपको ब्लैंक दे दिया, ठीक है, और आपको पूछ रहा है कि चल बता भाई, तुम पढ़े लिखे हो तो पूछेगा आपको कि बता भाई वन शुड डू, तो यहां पर क्या आएगा, his duty, her duty, one's duty या एवरीबडीज ड्यूटी, एवरी ड्यूटी। बताओ। तो अगर आपने पहले थोड़ा सा भी अगर नॉलेज प्राप्त किया है, प्रॉपरली ईमानदारी से पढ़ा है, तो आपको ये फ्रेज याद होगी कि हर व्यक्ति को अपनी ड्यूटी ध्यान रखनी चाहिए। तो आप बिना सोचे फास्ट गति से काम करोगे कि सर हिज कब आता, जब यहां पर ही आता, कि he should, he he should do his duty. अगर यहां पर हर आता है ना, यहां पे कब आता हिज, जब यहां पर ही आता तो हिज ड्यूटी होता, शी आता तो हर ड्यूटी होता, वंस ही होगा क्योंकि वन के साथ क्या लगेगा, वन लगेगा, तो यहां पर जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, वंस ड्यूटी होगा। तो कहने का मतलब यह है कि जैसा Pronoun उसके रिफ्लेक्शन भी वैसा ही होता है। तो इस प्रकार का क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया हुआ है, ध्यान रखना है। आगे बढ़ जाते हैं। दूसरा यहां पर देखिए, ये देखिए, someone has done his duty. अब समवन के साथ हिज क्यों आया, क्योंकि समवन में हमने जो है समवन को एक लड़का माना, हमने जजमेंट लगाया कि समवन का मतलब एक बॉय है और एक बॉय है तो बॉय के हिसाब से यहां पर हमने ही प्रेडिक्ट किया और ही के हिसाब से हमने यहां पर हिज लगा दिया, तो ये करेक्ट माना जाएगा। यहां पर हर भी करेक्ट माना जाता, यहां पर ये हर होता तो भी ये करेक्ट माना जाता। तो ऑप्शन में दोनों साथ में नहीं आएंगे, या तो हिज आएगा या हर आएगा, क्योंकि दोनों ही करेक्ट है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? समवन मतलब किसी ने यह कार्य किया है। तो सबसे पहली बात तो हम इन सभी के मीनिंग समझ लेते हैं। जैसे हमको इनके मीनिंग पता होना चाहिए। वन मतलब कोई एक, समवन का मतलब होता है कोई या किसी ने, समबडी का मतलब भी सेम होता है, इसलिए दोनों की जगह में से कोई भी आ सकता है। इसका मतलब भी होता है कोई एक, यहां पर आप एक शब्द भी लिख लो। तीसरा है नोबडी, नोबडी का मतलब होता है कोई नहीं। और अगला है एनीबडी, तो एनीबडी का मतलब होता है कोई भी। देख लीजिए, आई हैव रिटर्न, सब कुछ मैंने आपके सामने लिख दिया है, मैंने बता दिया है कि भाई आपको कैसे मीनिंग को जज करना है और कौन सा मीनिंग सही आएगा। कुछ प्रैक्टिस करके देखते हैं, कुछ वर्ड में आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा। टॉपिक का नाम है इंडेफिनिट Pronoun.
इंडेफिनिट Pronoun है, ठीक है। इंडेफिनिट Pronoun में एक सेकेंड, चलिए आगे बढ़ते हैं। कहाँ था मैं? इंडेफिनिट Pronoun में हमने कौन कौन से वर्ड रखना है वो जो आपको बताया, जैसे समबडी है, तो समबडी का मतलब होता है कि कोई एक, किसी ने, तो समबडी is missing मी, कोई मुझे याद कर रहा है। तो आपको इसके बारे में क्या याद रखना है? आपको इसके बारे में याद रखना है कि समबडी के साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आती है। इसके अलावा इसी की जगह पर, समबडी की जगह पर हम यहाँ पर एनीबडी भी रख सकते हैं कि भाई anybody, anybody wants to eat pizza, क्या कोई पिज्जा खाना चाहता है? तो देखिए मैंने यहाँ पर क्या किया कि अगर मैंने यहाँ पर एनीबडी लगाया तो यहाँ पर वांट्स लगाया, क्यों? क्योंकि वांट प्लूरल के साथ इस्तेमाल किया जाता है, हमें यहाँ पर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो मेन वर्ब हमें ऐसे I S लगाना पड़ेगा according to present indefinite tense, क्योंकि हेल्पिंग वर्ब तो है नहीं ना, तो मेन वर्ब में ही हमने ऐसे I S लगा के बता दिया, तो ये करेक्ट माना जाएगा। उसी प्रकार आपके सामने एक और वर्ड आया था, वो था nobody. Nobody is preparing for exam and nobody is taking me serious, taking me serious. तो यहां पर भी सेम सिचुएशन है दोस्तों कि इज के साथ क्या लगाएंगे, अगर नोबडी आया तो यहाँ इज लगाना है क्योंकि सब्जेक्ट सिंगुलर है। क्वेश्चन का मीनिंग क्या हुआ कि कोई मुझे सीरियस नहीं ले रहा है, तो आपको भाई कोई सीरियस क्यों ले, आपने ऐसा क्या किया है जिंदगी में, कुछ बड़े बन जाओगे तो फिर सीरियस लेंगे, आप पानी पियोगे उसको भी सीरियस लेंगे लोग कि देखो वो कौन सा पानी पी रहा है, है ना। और सुना है मेसी, रोनाल्डो और विराट कोहली ये सब बहुत महंगा महंगा पानी पीते हैं, तो पानी पीते हैं उसकी भी अखबार में चर्चा होती है। ऐसा क्यों? क्योंकि उन्होंने अपनी मेहनत के दम पर इस दुनिया को जीता है, किसी गेम में टॉप लेवल पे गए हैं। काम ऐसा करो कि टॉप लेवल पे पहुंचो, छोटा मोटा काम तो कोई भी कर लेगा, गिनती नहीं होगी, लेकिन अपने करियर के टॉप पर जाना, जो भी काम उठाओ उसके टॉप पर जाना, तब लोग आपको सीरियसली लेंगे। इसके अलावा क्या वर्ड था भाई? इसके अलावा था वन मैंने करवाया, समवन, समबडी, एनीबडी। एनीबडी भी हो गया क्या? एनीबडी भी हो गया, ठीक है। बाकी तो सब वही है, नोबडी समबडी के मीनिंग एक ही। अल्टीमेटली एक क्वेश्चन ऐसा एग्जाम में आ सकता है आपको, ऐसा आ सकता है कि नोबडी, यहां लिखी कि डबल कॉमा में इज अ, और यहां दे देंगे खाली स्थान और आपको बोलेंगे कि नोबडी है पर्सनल Pronoun, रिफ्लेक्सिव Pronoun, तीसरा ऑप्शन आ जाएगा इंडेफिनिट Pronoun, और चौथा ऑप्शन आ जाएगा, मतलब डी वाला ऑप्शन आ जाएगा डिस्ट्रीब्यूटिव Pronoun. अब आपको यहां पर दिमाग लगा के बताना है कि कौन सी Pronoun का ये पार्ट है। तो नोबडी आपको पता है, नोबडी एनीबडी, नोबडी मतलब कोई नहीं, तब कोई नहीं तो पता ही नहीं कौन है, मतलब अनिश्चित है, और अनिश्चित है इसको आइडेंटिफाई करना मुश्किल है, किसी एक की बात नहीं हो रही। पर्सनल Pronoun होता तो यहां पर क्या आता, आई वी दे यू आता, ही she it आता। रिफ्लेक्सिव Pronoun होता तो हिम सेल्फ हर सेल्फ आता। ये इंडेफिनेट है क्योंकि इसको आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल है। समझ में आ गया कैसे करना है? आया ना बोल भाई, आया कि नहीं आया? आ गया। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अगला टाइप देखिए, इंटेरोगेटिव Pronoun. मैंने आपको जब मैंने आपको रिलेटिव Pronoun पढ़ाया था तो मैंने आपको कहा था कि जब डब्ल्यू एच वर्ड्स, जब भी डब्ल्यू एच वर्ड्स अगर किसी वाक्य में क्वेश्चन का निर्माण करेंगे तो वो इंटेरोगेटिव कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? इंटेरोगेटिव। देखिए इंटेरोगेटिव Pronoun क्या होते हैं? जिस Pronoun का प्रयोग वाक्य में प्रश्न बनाने का बोध कराने के लिए किया जाता है उसे उस Pronoun को इंटेरोगेटिव Pronoun कहते हैं। जिन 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 वर्ड का हम बचपन से इस्तेमाल करते आ रहे हैं, who, what, who, which, what, इनको ध्यान रखना है कि ये अगर किसी नाउन की जगह पर आकर क्वेश्चन बनाएंगे तो ही ये Pronoun कहलाएंगे। जैसे हु आर यू, तो यहां पर किसी व्यक्ति का नाम आता कि तुम कौन हो, अगर यहां पर नाम आ जाए तो ये क्वेश्चन ही खत्म हो जाएगा। तो आपको ऐसा नहीं कि आपने हर, हर डब्ल्यू एच वर्ड, हर W H word interrogative Pronoun नहीं होता है। जैसे यहां पर समझो बात को, मैं क्या कहना चाह रहा हूं। Which boy या हाँ which pen, कौन सी पेन, तो ये जो विच है ना ये इंटरोगेटिव Pronoun नहीं है, ये है आपका इंटरोगेटिव एडजेक्टिव। क्या है? एडजेक्टिव है। क्यों? क्योंकि ये नाउन के साथ आ गई। और Pronoun की परिभाषा क्या बोलती है मित्र? Pronoun की परिभाषा बोलती है कि Pronoun नाउन की जगह पर आता है, तो ये नाउन की जगह पर नहीं, नाउन के पहले आ गया, तो ये एडजेक्टिव कहलाएगा। तो आगे आपको एडजेक्टिव पढ़ाऊंगा। आपको अभी ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं भाइयों कि <coughs> कि जब भी ये डब्ल्यू एच वर्ड आएँगे ना तो ये अकेले आएँगे और ये क्वेश्चन का निर्माण करेंगे, लेकिन इनके उत्तर में किसी वस्तु का नाम आना चाहिए। हु आर यू, तुम कौन हो, तो ये डब्ल्यू एच वर्ड जो है ये आपका इंटरोगेटिव Pronoun है, क्योंकि इसका आंसर किसी नाउन से निकलेगा। इसके आंसर में क्या आएगा, इसके आंसर में कोई ना कोई नाउन आएगी ही आएगी। तुम कौन हो, तो तुम रमेश हो, सुरेश हो, महेश हो, ये आएगा। व्हाट आर यू डूइंग, तुम क्या कर रहे हो, तो यहाँ पर देखो इस डब्ल्यू एच वर्ड के जस्ट बाद हेल्पिंग वर्ब आई, तो ये, ये जो वर्ड है ये एक Pronoun है, क्योंकि अगर नाउन होता तो नाउन के बाद भी हेल्पिंग वर्ब आती। तो ये हेल्पिंग वर्ब ये बताती है कि अगर जस्ट डब्ल्यू एच वर्ड के बाद हेल्पिंग वर्ब आ रही है तो वो Pronoun है। तुम क्या कर रहे हो, तो तुम अपना काम बताओगे, यहाँ पर जो आंसर आएगा वो वर्क होगा और जो किया गया जो काम होगा वो नाउन कहलाएगा। हु कम्स हियर डेली, यहाँ पर कौन आता है। Which of these gentleman is Suman, ये सुमन कौन सा जेंटलमैन है, तो यहाँ पर भी किसी व्यक्ति का नाम आएगा, उसका टाइप बताएँगे। What is the matter, matter एक नाउन है, क्या प्रॉब्लम है, मैटर क्या है। तो आपको यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि इसको वो रेड कर देंगे, पूछेंगे बताओ ये कौन सा Pronoun है, तो वहाँ पर कंफ्यूजन नहीं होना है, ये आपको बताना है कि ये क्वेश्चन का निर्माण कर रहा है, इसलिए ये इंटरोगेटिव Pronoun है। अगर ये वाक्य के बीच में आता तो ये क्या कहलाता, रिलेटिव Pronoun कहलाता। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं, तब जाके बात समझ में आएगी। मैं यहाँ पे क्वेश्चन लिख रहा हूं, who is your class teacher, तुम्हारा क्लास टीचर कौन है। अब इसमें इसको आइडेंटिफाई करना है कि ये क्या है। आपके पास ऑप्शंस आ गए, कौन सा Pronoun है, तो आपने बताया ये क्या पर्सनल Pronoun है, ये पी मतलब Pronoun, क्या ये रिफ्लेक्सिव Pronoun है। तीसरा ऑप्शन आया क्या ये रिलेटिव Pronoun है, यहां पर आप कंफ्यूज होंगे, और क्या ये इंटरोगेटिव Pronoun है। अब आपको पूरा दिमाग लगाना है कि भाई पर्सनल तो हो नहीं सकता है क्योंकि आई वी दे यू ही शीट नहीं है। रिफ्लेक्सिव में सेल्फ वर्ड आता है, एस ई एल है ना। ये कब होता, जब ये वाला वर्ड आता तो सेल्फ होता, तो हम समझते कि ये रिफ्लेक्सिव हो सकता है, लेकिन सेल्फ वर्ड लगा नहीं है। अब रिलेटिव कब होता, जब ये हु किसी वाक्य के बीच में आता और इसका मतलब जो निकलता, लेकिन यहाँ तो क्वेश्चन है तो ये भी नहीं है, तो आंसर होगा इंटरोगेटिव। लेकिन क्वेश्चन नंबर टू को देखिए कि आपने बोला this is, this is the same boy, this is the same boy who met me yesterday, ये वही लड़का है जो मुझे कल मिला था। अब उसने पूछा कि बताओ ये कौन सा जो है आपका Pronoun है, क्या ये आपका पर्सनल Pronoun है, क्या ये आपका इंडेफिनिट Pronoun है, क्या ये आपका इंटरोगेटिव Pronoun है, या क्या ये आपका रिलेटिव Pronoun है? बताइए कौन सा Pronoun है। ऐसे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ऐसे आते हैं, ये वही क्वेश्चन है जो मैं आपको बता रहा हूं। अब आप देखिए ये वाला वर्ड आपको बताना है कि हु क्या है इसमें। तो पहली बात तो ये Pronoun है। अब देखो ये नाउन के जस्ट पास आ गया है, और जो नाउन के पास आ जाए है ना, तो यहां पर ये टुकड़े कर रहा है हु। ये बॉय के लिए इस्तेमाल किया गया word, this is the same boy, ये वही लड़का है जो, जो मतलब लड़के की बात कर रहे हैं, तो जो मुझे कल मिला था। तो यहां पर ये डब्ल्यू एच वर्ड का मतलब क्वेश्चन बनाना नहीं हो रहा है, ये क्वेश्चन नहीं बना रहा है कि who met me yesterday, मुझे कौन मिला, ऐसा नहीं हो रहा है, ये क्वेश्चन नहीं बना रहा है। इसको पूरा पढ़ोगे तो मीनिंग निकलेगा कि ये वही लड़का है जो मुझे कल मिला था। तो जो मुझे कल मिला था, तो ये रिलेट कर रहा है दो सेंटेंसेस को, इसलिए ये रिलेटिव Pronoun होगा। समझ में आया कि नहीं आया? इसलिए जो डब्ल्यू एच वर्ड्स होते हैं अगर वो क्वेश्चन का निर्माण तभी करेंगे जब उस क्वेश्चन के बाद जस्ट हेल्पिंग वर्ब होगी, तो वो क्वेश्चन का निर्माण करेंगे, और उस क्वेश्चन वर्ड के बाद अगर कोई दूसरा वर्ड आ जाएगा तो वो रिलेटिव Pronoun होंगे। ये बात आपको समझनी चाहिए। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हाँ या ना बोलो भाई, आ रहा है समझ में? आ रहा है? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अगला टाइप है हमारा एम्फेटिव रेसिप्रोकल। ठीक है, दो टाइप और बचे, फटाफट फिनिश करते हैं। एम्फेटिक, एम्फेटिक, एम्फेटिक Pronoun क्या होता है? जब रिफ्लेक्सिव Pronoun का प्रयोग जोर देने के लिए, एम्फेसाइज करने के लिए। देखिए एम्फेसाइज का मतलब क्या होता है साथियों? एम्फेसाइज का मतलब होता है प्रेशराइज करना, किसी चीज पे और जोर देना, तब वो क्या बन जाता है? एम्फेटिक Pronoun बन जाता है। जैसे आलोक हिमसेल्फ इज गुड, ये हिमसेल्फ अगर वाक्य के लास्ट में आए, बात को समझना, बहुत बारीक अंतर है रिफ्लेक्सिव Pronoun में उसमें, ये हिमसेल्फ अगर लास्ट में आता तो ये रिफ्लेक्सिव Pronoun कहलाता। क्योंकि रिफ्लेक्सिव Pronoun में हमने पढ़ा था कि वहां पर आई का my self होता है, शी का हर सेल्फ होता है, लेकिन कब होता है? जब ये सारे के सारे वर्ड समानता दिए जाते हैं। Ashok himself is good but not his friends, Ashok खुद बहुत अच्छा है पर उसके दोस्त अच्छे नहीं, तो हमने यहीं के साइड में लिख दिया कि वो खुद बहुत अच्छा है।
तो जब किसी नाउन के साथ ही उसकी बगल में उसका Pronoun का रूप आ जाए तो वो क्या कहलाएगा आपका? एम्फेटिक Pronoun कहलाएगा। Ramesh himself did the work, Ramesh ने खुद ने ये काम किया, पता है रमेश ने खुद ने ये काम किया। Sita herself is responsible for this mistake, Sita खुद इस गलती के लिए जिम्मेदार है। अगला देखिए, the student themselves are late, जो छात्र हैं, यहां पर स्टूडेंट्स एस आएगा यहां पर, है ना, ये एस लगा देना। स्टूडेंट्स खुद आ, जो है खुद लेट हैं। मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि इन दोनों में अंतर है। देखो बात को समझो, एक ये एग्जाम्पल देखो, ये एग्जाम्पल जो है रिफ-, आपका रिफ्लेक्सिव Pronoun का है। देखिए इसमें भी सेल्फ लगता है ना, और यहां पर भी सेल्फ लग रहा है, लेकिन एम्फेटिक में क्या होता है, प्रेशर दिया जाता है। इसमें क्या होता है कि प्रेशर दिया जाता है, प्रेशर किस पर, उस Pronoun पर। अशोक खुद, और यहां पर अशोक का एग्जांपल देता हूं, आलोक, सॉरी अशोक नहीं आलोक है, मैं अशोक पढ़ रहा हूं। Alok is working, working himself on this project. बताओ इस सेंटेंस में क्या डिफरेंस है, बताइए। तो यहां पर आलोक जो है ना, उसके जस्ट बाद जो है आपको ये वाला हिमसेल्फ वाला वर्ड दिया है, और यहां पर आलोक की बात देखो, यहां पर हेल्पिंग वर्ब आती है, मेन वर्ब आती है, फिर जाके मीनिंग क्या हुआ, आलोक खुद, आलोक जो है काम कर रहा है इस प्रोजेक्ट पर, वो खुद ही काम कर रहा है, मतलब वो खुद अकेला काम कर रहा है, प्रेशर नहीं दिया गया है, सिर्फ जानकारी दी गई है कि वो खुद ऐसा कर रहा है। तुम्हें खुद को अपना काम करना चाहिए, you should do your work yourself. क्या बोलेंगे यहां देखो, you should do your work, और लास्ट में यहां पे लिखा योरसेल्फ। बात समझ में आई? तो यहां पर ये, ये क्या है, रिफ्लेक्सिव Pronoun है, रिफ्लेक्सिव जो हमने सेकंड टाइप पढ़ा था। पर जब अगर इस योरसेल्फ को मैं यू के जस्ट बाद लिख दूंगा तो हमने प्रेशराइज कर दिया यू को, तो ये हो जाएगा एम्फेटिक Pronoun. क्या हो जाएगा? एम्फेटिक, एम्फेटिक Pronoun हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। लास्ट Pronoun हमारी है रेसिप्रोकल Pronoun. रेसिप्रोकल Pronoun क्या होती है? Each other, one another reciprocal pronoun कहा जाता है। किसे कहा जाता है? ईच अदर, साथ साथ। जब कोई बोलते ना आपस में गले मिल लो, हग ईच अदर, समझ में आया? सामान्यतः ईच अदर का प्रयोग दो व्यक्तियों अथवा वस्तुओं के लिए किया जाता है तथा वन अनादर का प्रयोग दो से अधिक वस्तुओं के लिए किया जाता है। सीधी सी बात है, दो व्यक्तियों की बात होगी तो क्या लगाओगे?
है ना। ईच अदर माने या मीनिंग समझो पहले, यहां सिर्फ दो व्यक्तियों की बात होगी, ये पहला। दूसरा उसने क्या बोला <coughs> है, वन अनदर, ठीक है। अब इसका मतलब क्या होता है, दो से अधिक व्यक्तियों की बात होगी, दो से अधिक व्यक्तियों की बात होगी, ठीक है। जैसे एग्जांपल के तो समझते हैं, you and I help each other, तुम और मैं एक दूसरे को मदद करते हैं। क्योंकि सब्जेक्ट हमारे क्या है, दो ही हैं, एक सामने तुम हो, इधर मैं हूं, हम दोनों एक दूसरे की हेल्प करते हैं, each other. All of the student hate one another. अब यहां पर देखिए सारे बच्चे, ये सब्जेक्ट देखिए, सब्जेक्ट बता रहा है कि आगे जाके ईच अदर नहीं आएगा, वन अनादर आएगा। All of the other student hate one another, तो जब सब्जेक्ट हमारा बहुवचन वाला होगा तो यहां पर वन अनादर आएगा। सब बच्चे एक दूसरे को हेट करते, मतलब वन अनादर मतलब सारे बच्चे आ गए। Both of the girls tease each other, both का मतलब होता है सिर्फ दो, बोथ मतलब क्या होता है, दो होता है। तो बोथ ऑफ द गर्ल्स, दोनों लड़कियां एक दूसरे को टीज करती है, चिढ़ाती हैं, तो इसीलिए यहां पर क्या आ गया, ईच अदर आ गया, क्योंकि दो की बात हो रही है। The five brothers love one another, पांच भाई जो है वो आपस में एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं। क्योंकि पांच ब्रदर है, जब कोई संख्या यहां लिखा है वन अनादर, दो से अधिक व्यक्ति, जब कोई संख्या दो से ज्यादा हो जाएगी तो आपको वहां पर वन अनादर लगाना है खाली स्थान में, और यहां पर ईच अदर लगाना है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बहुत आसान है, ठीक है। चलिए तो दोस्तों ये हमने सारे के सारे Types पढ़ लिए हैं। यहाँ पर जो है हमारी Pronoun का जो है लास्ट जो पैटर्न था वो कंप्लीट होता है, है ना। आप सभी ने अच्छे से पढ़ा, समझा, देखा, Pronoun कंप्लीट हो गया है। अब आपको पहली फुर्सत में जाना है mass study app पर। Mass Study app पर जाकर आपको टेस्ट देना है। टेस्ट देने के बाद वहां पर नोट्स और Practice Sheets भी है, आप उन्हें भी जो है उनको पढ़ेंगे, सॉल्व करेंगे और <clears throat> स्कोर अपना चेक करेंगे कि भाई आपको कितने मार्क्स आ रहे हैं। अब इसको पढ़ने के बाद बाकी टेस्ट सीरीज भी आप चेक कर सकते हैं, आप कोई बुक्स भी खरीद सकते हैं मार्केट से, वहां पर भी जाकर थोड़ा सा पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं आपको चीजें समझ में आ जाएगी और आप बेहतर अंडरस्टैंड कर पाएंगे। मेरी पूरी कोशिश होती है कि कठिन से कठिन चीजों को मैं सिंपल करके, सिंप्लीफाई करके आपके सामने पेश करूं, ताकि आप उन्हें समझ पाएँ, क्योंकि कई बार क्या होता है चीज़ें इतनी कनेक्टेड होती है, इतनी को रिलेटेड होती है कि उन्हें समझना बहुत कठिन होता है। इसलिए हम पूरे जो बुक्स होती है उनसे कंटेंट को अच्छे से स्टडी करके प्रॉपर आपके सामने रिप्रेजेंट करते हैं, ताकि बाद में जाके आप उन बुक्स को पढ़ो तो आपको समझ में आ जाए कि हाँ इस चीज़ को इस तरीके से रिप्रेजेंट किया गया है। और एग्जाम में भी मैं बार-बार आपको क्वेश्चन खुद करके दिखाता हूँ बोर्ड पर, सिर्फ कंटेंट को एक्सप्लेन नहीं करता हूँ, मैं एग्जाम्पल भी देता हूँ कि भाई देखो ये क्वेश्चन ऐसे आ सकता है, यहाँ ब्लैंक पूछ दे सकता है, एरर दे सकता है, ऐसे आ सकता है, ठीक है। तो सारा मैं प्रैक्टिकली आपको बोर्ड पर करके दिखा रहा हूँ। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छा लग रहा है। अगर लगे तो कमेंट में ज़रूर बताएँ, और आपको इस ये कोर्स बढ़िया लग रहा हो, ये क्लासेस बढ़िया लग रही हो तो अपने दोस्त जितने भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ शेयर करें इसके बारे में कि mass study ऐप डाउनलोड करें और हमारे साथ ज़रूर जुड़े, ताकि आपका भविष्य उज्जवल हो और आप अपनी लाइफ सफलता जरूर प्राप्त करें। हारना नहीं है, हिम्मत नहीं छोड़ना है, आखिरी दम तक तोड़ के ही रखना है। कोई डाउट आती है तो आप हमें कॉल भी करके जो है हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं। कोई समस्या आती है तो नंबर आपको दिया हुआ है। चलिए आज के लिए इतना काफी है। मैं हूं आपका दोस्त कमलेश यादव। आप हमारा Telegram group ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Telegram group पर आपको नोट्स मिल जाएंगे। Instagram पर mass study को फॉलो करिए और आप मुझे पर्सनली भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। कमलेश यादव 2025 मेरी आईडी है, और ध्यान रखना कुछ फर्जी आईडीज भी बनी हुई लोगों ने बनाई है मेरी, पर आप जहां पर मेरी ज़्यादा फोटोज होगी वही वाली आईडी मेरी फॉलो करिए। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, थैंक यू।